स्वागत है आप सभी का tech study ITI YouTube channel पर electrician trade theory first years के सीबीटी एग्जामिनेशन क्वेश्चंस की सीरीज में। आज हम लोग करेंगे पार्ट एट या क्लास एट आप इसे कह सकते हैं, जिसमें कि मॉड्यूल फाइव को जो बचे हुए क्वेश्चंस थे उन्हें यहाँ पे हम लोग करेंगे। और मॉड्यूल फाइव का आपके नाम है मैग्नेटिज्म एंड कैपेसिटर्स। ठीक है, तो यहाँ के अगर इसके पहले के पार्ट्स आपने नहीं देखे हैं, इसके पहले की क्लासेज आपने नहीं देखी हैं, तो एक बार ज़रूर देखिएगा, जिससे आप आगे के जो क्वेश्चन हैं उन्हें भी अच्छे समझ पाएंगे एंड एग्जाम में आप हंड्रेड परसेंट अच्छा कर पाएंगे अगर आप इन वीडियोस को देख रहे हैं तो, क्योंकि इनके बाहर से अभी तक क्वेश्चंस आपके सीबीटी एग्जाम में कभी पूछे भी नहीं गए हैं। चैनल पर आए तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके बेल आइकन को हिट कर लीजिएगा, साथ में टेलीग्राम चैनल पर भी जरूर जुड़ जाइएगा। और वीडियो अगर आपको पसंद आती है तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि लाइक में आपका कुछ नहीं लगेगा लेकिन वीडियो और लोगों तक भी पहुँच जाएगी और हमें भी थोड़ा सा मोटिवेशन मिलेगा इतनी मेहनत आप सभी के लिए करने का। तो यहाँ पे क्वेश्चन पच्चीस तक हम लोग कर चुके थे, मॉड्यूल नंबर जो आपका फाइव था इसका। आज इसमें क्वेश्चन नंबर छब्बीस से स्टार्ट करेंगे हम लोग। वीडियो बहुत लंबी ना हो इसलिए थोड़े से पार्ट वाइज बनाने पड़ रहे हैं आपके लिए, अदरवाइज वीडियो चालीस पचास मिनट की हो जाती, बट आप लोग देखते सिर्फ दो मिनट चार मिनट हैं छः मिनट हैं, फिर वीडियो डाउन हो जाती है यूट्यूब पे। इस वजह से हमें कई पार्ट बनाने पड़ते हैं, नहीं तो हम एक पार्ट में कई सारे क्वेश्चन आपके करवा सकते थे। तो यहाँ पे क्लास एट है एंड लास्ट में एक क्वेश्चन बोनस जैसा हमने आपके लिए रखा है, जो कि प्रीवियस पार्ट से भी हो सकता है, उसका आंसर आप लोगों को कमेंट बॉक्स में जरूर करना है। जिसका आंसर सही होगा उसमें हम लाइक और रिप्लाई जरूर करेंगे। क्वेश्चन है यहाँ पे, which electrical quantity is directly proportional to the eddy current। कौन सी विद्युत मात्रा जो है सीधे भंवर धारा के समानुपाती होती है? तो भंवर धारा के समानुप जो समानुपाती होती है वो होती है आपकी फ्रिक्वेंसी यानी कि आवृत्ति। एक फार्मूला होता है एडी करंट का, इसे आप लोग याद कर लीजिए। बाकी एडी करंट हमने आपको बताया था। एक अगर हम यहाँ पे ट्रांसफार्मर की बात करें, मान लीजिए इस तरह से कोर होता है ना ट्रांसफार्मर का, यहाँ पे आपकी प्राइमरी कॉइल होती है, इधर आपकी सेकेंडरी कॉइल होती है, ठीक है, यहाँ से फ्लक्स जाता है, इधर भी आपका फ्लक्स जो इसको काटता है, इसमें भी धाराएं प्रवाहित होती हैं, उसे हम लोग भंवर धारा कहते हैं। तो यहाँ एडी करंट का जो फार्मूला होगा उसमें आप देखेंगे लॉस का, तो K E B square B M square F square T square V. तो यहाँ पे आपको क्या दिख रहा है, ठीक है, वी यहाँ पे वॉल्यूम ऑफ मटेरियल है, ध्यान दीजिएगा, वी यहाँ पे वोल्टेज नहीं है। तो एफ यहाँ क्या है, फ्रिक्वेंसी, यानी जो फ्रिक्वेंसी है ना उस पर एडी करंट की क्वांट जो है आपका डिपेंड करता है, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है वो। अगला क्वेश्चन है, which is the cause for changing the permeability. Permeability हमने पीछे बात की थी, परमेबिलिटी क्या है, जैसे इलेक्ट्रिसिटी में कंडक्टिविटी होती है, ऐसे मैग्नेट के केस में परमेबिलिटी होती है, ठीक है। तो यहाँ पे परमेबिलिटी परिवर्तित होने का कारण क्या हो सकता है, तो कारण एक ही होगा यहाँ पे, क्या होगा आपका, फ्लक्स डेंसिटी। क्यों होगा फ्लक्स डेंसिटी, ध्यान दीजिए, म्यू is equal होता है बी अपान एच, ठीक है। तो यहाँ पे फ्लक्स डेंसिटी जो है ये आपका एक रीजन बनता है परमेबिलिटी को चेंज करने का।
यहाँ भी देख सकते हैं आपका एक ग्राफ होता है ना परमेबिलिटी, यहाँ आप आपको दिख रहा है ना मैग्नेटिक फ्लक्स डेंसिटी, ठीक है, तो यही फ्लक्स डेंसिटी है जिस पे आपकी परमेबिलिटी क्या हो सकती है, परिवर्तित हो सकती है, या मैग्नेटाइजिंग फोर्स भी हो सकता है, बट यहाँ पे फिलहाल के लिए अभी ऑप्शन आपको क्या मिल रहा है, फ्लक्स डेंसिटी। अगला क्वेश्चन है यहाँ पे, which type of capacitor used for space electronics, किस प्रकार का संधारित्र जो है अंतरिक्ष इलेक्ट्रॉनिक्स के लिए उपयोग किया जाता है? तो वो है आपका यहाँ पे चार ऑप्शन आपको मिलेंगे, plastic film type, ceramic disc type, electrolytic aluminium type या इलेक्ट्रोलाइटिक टैंटलम टाइप। तो जो इलेक्ट्रोलाइटिक टैंटलम टाइप है ये आपका जो अंतरिक्ष स्पेस इलेक्ट्रॉनिक्स होता है उसमें उपयोग किया जाता है। इसके पीछे एक रीज़न भी है इसको उपयोग करने का। इसका जो एनोड होता है ना वो टेंटलम मटेरियल का एक बना होता है, इसीलिए इसका नाम भी इसी तरह पड़ा है। और ये ना बहुत कॉम्पैक्ट होते हैं, मतलब बहुत हाई कैपेसिटी का आपको जो संधारित्र है मिल जाएगा बहुत छोटे साइज में, ठीक है, स्मॉल साइज में आपको हाई कैपेसिटेंस का संधारित्र मिल जाएगा। इसीलिए इलेक्ट्रोलाइटिक टैंटलम टाइप के जो संधारित्र हैं या कंडक्टर हैं, कैपेसिटर हैं सॉरी, वो आपके अंतरिक्ष इलेक्ट्रॉनिक्स में प्रयोग किए जाते हैं। अगला क्वेश्चन है, what the effect of electrolytic capacitor if open circuit fault occurs. Electrolytic संधारित्र का प्रभाव क्या होगा अगर खुला परिपथ दोष है? देखिए अगर खुला परिपथ दोष है तो संधारित्र अगर तब भी काम कर रहा है तो फिर तो संधारित्र वेस्ट है, ठीक है। तो कोई भी संधारित्र जो है इलेक्ट्रोलाइटिक संधारित्र है, अगर सर्किट ओपन सर्किट है तो वो काम नहीं करेगा, it will not function, ठीक है। राइट आंसर यही यहाँ पे, it will function normally ये तो बिल्कुल हो नहीं सकता, it will become leaky नहीं होगा, it will burst at once ये फट जाएगा ऐसा भी नहीं होगा। क्या होगा, ये काम ही नहीं करेगा अगर खुला परिपथ ओपन सर्किट दोष है उस केस में। अगला क्वेश्चन है तीस number, what will be the change in value of capacitance if the distance of the plates are decreased in the capacitor. देखिए पीछे भी बात हुई थी, अगर हम कैपेसिटर के बीच की जो दूरी d है इसे हम क्या करें, कम कर दें, ठीक है, तो C इक्वल टू क्या होता है आपका एप्सिलॉन जीरो, हमने फार्मूला बताया था ना ए बाई डी, तो ये d हम जितना करेंगे इन्वर्सली प्रोपोर्शनल ना, d जितना कम होता जाएगा उतना आपका कैपेसिटेंस जो C है क्या होगा, बढ़ेगा। और ए को अगर हम कम करेंगे तो ये घटेगा, लेकिन ए को अगर हम बढ़ाएंगे तब भी बढ़ेगा, मतलब ए को बढ़ाने से बढ़ेगा, डी को घटाने से बढ़ेगा, ठीक, या ए को घटाने से घटेगा और डी को बढ़ाने से घटेगा, मतलब जस्ट उल्टा उल्टा, ठीक है, जिससे डायरेक्टली प्रोपोर्शनल उसके साथ बढ़ेगा उसी के साथ घटेगा, जिससे इन्वर्सली प्रोपोर्शनल उसका उल्टा होता है। तो अगर इसे हम कम करेंगे तो क्या हो जाएगा, आपका कैपेसिटेंस इंक्रीज हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, which property of magnet is illustrated. यहाँ पे चुंबक की कौन सी विशेषता दर्शाई गई है? देखिए चुंबक को ना एक धागे से बांध के ऐसे लटकाया गया है, तो हम सबको पता है चुंबक जो होता है उसमें एक नॉर्थ पोल होता है, एक साउथ पोल होता है। अगर आप धागे से ऐसे बांध के लटकाएंगे तो उसका एक सिरा नॉर्थ की तरफ, एक सिरा साउथ की तरफ रहेगा हमेशा। आप लोगों ने शायद बचपन में इसका ट्राई भी किया होगा, एक्सपेरिमेंट किया होगा। तो इसे हम लोग उसकी डायरेक्टिव प्रॉपर्टी कहते हैं। क्या कहते हैं? डायरेक्टिव प्रॉपर्टी। ये डायरेक्शन अपने आप जो है धागे में आप बांध देते हैं तो चेंज कर लेता है।
अगर आप उसे ऐसे हिला डुला के फिर छोड़ देंगे, फिर से जाके उसी एन एस पे स्टेबल होगा, नॉर्थ और साउथ पोल पे स्टेबल होगा, कभी उत्तर, पूरब पश्चिम में नहीं रहेगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन है which is a paramagnetic substance. अब इसमें देखिए फिर से आ गया पैरामैग्नेटिक, यानी अनुचुंबकीय पदार्थ कौन सा है। तो अनुचुंबकीय में बात हुई थी वहाँ पे, अनुचुंबकीय में आपका क्या आएगा, हवा। अनुचुंबकीय में क्या आएगा आपका, हवा। एक चीज़ आप याद रखिएगा हमेशा, जहाँ पैरामैग्नेटिक आए वहाँ हवा, ये अपवाद भी आप चाहे मान लीजिए इसको, और जहाँ डाईमैग्नेटिक आए वहाँ पे पानी, ठीक है। ये दो याद रखिएगा, इनसे क्वेश्चन बहुत पूछता है। डाईमैग्नेटिक में पानी और लकड़ी एग्जाम्पल रहेगा, और पैरामैग्नेटिक में आपका हवा आ जाएगा एग्जाम्पल। बाकी पैरामैग्नेटिक में आप जाएंगे तो आपका तांबा भी है, एल्यूमिनियम है, मैग्नीज है, प्लेटिनम है, लेकिन ये एक आपका अपवाद थोड़ा सा देखने को मिलता है। अगला क्वेश्चन है तैंतीस number, which method of magnetization is used to make commercial purpose permanent magnets. देखिए कॉमर्शियल पर्पज, कॉमर्शियल पर्पज मतलब समझ रहे हैं कॉमर्शियली उसका हम यूज करें फिर, तो चुंबकीकरण की कौन सी विधि जिसका उपयोग हम वाणिज्यिक उद्देश्य है तो अस्थायी चुंबक बनाने के लिए करते हैं, अस्थायी चुंबक बन जाएगा, टेम्प्रोरी नहीं, तो वो होती है आपकी इंडक्शन मेथड। प्रेरण विधि से हम लोग बनाते हैं चुंबक, जो बड़े बड़े मोटर्स और सब में चुंबक लगे होते हैं वो इसी विधि से बनाए जाते हैं। बाकी single touch, double touch, divided touch ये भी मेथड्स हैं, लेकिन ये अस्थायी चुंबक और इस तरह से कॉमर्शियली बनाने के लिए इनका प्रयोग नहीं किया जाता है। राइट आंसर क्या है आपका, इंडक्शन मेथड या प्रेरण विधि से बनाए गए मैग्नेट्स। अगला क्वेश्चन है thirty four number, what the effect of inductance if the distance between the turns increases. यदि घुमावों के बीच की दूरी बढ़ती है तो प्रेरण का प्रभाव क्या होता है। तो अगर घुमाव के बीच की दूरी बढ़ेगी तो प्रेरण आपका इंक्रीज होगा। ध्यान दीजिए यहाँ ये नहीं कह रहा, जैसे मान लीजिए आप यहाँ पे एक तरह से, अगर हम यहाँ पे अभी बनाएं आपका इस तरह से आपकी दो कॉइल्स हो जाएं, ठीक है, यहाँ आपने इस तरह किया एंड यहाँ आपने इस तरह किया, ठीक है। ये ये नहीं कह रहा है कि आप क्या करें, नंबर ऑफ टर्न जो है सेम हो, लेकिन इनके बीच की अगर आप डिस्टेंस को बढ़ा दे रहे हैं तो क्या होता है, तो उस केस में आपका जो प्रेरण है उसका प्रभाव बढ़ जाता है, इंडक्टेंस का प्रभाव बढ़ जाता है। अच्छा क्यों बढ़ता होगा, जैसे हमने ऐसे फिगर भी बनाया, अब सिर्फ बढ़ जाता है, अगर आप सुनेंगे तो आपको लगे क्यों बढ़ता होगा, तो जैसे आप इनके बीच की क्या कर रहे हैं, टर्न उतने लेकिन दूरी बढ़ा दे रहे हैं, तो ज़्यादा फ्लक्स कटते हैं, ज़्यादा फ्लक्स कटने के केस में उसका जो इंडक्टेंस है वो भी बढ़ जाता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है यहाँ पे thirty five number, what the function of dielectric insulator in capacitor. एक संधारित्र कैपेसिटर में पराविद्युत कुचालक का काम क्या होता है। तो बीच में डाइइलेक्ट्रिक होता है, दोनों तरफ आपकी कंडक्टिव प्लेट होती हैं, ठीक है। तो उसका काम क्या होता है, तो उसका काम होता है इनके बीच में धारा के प्रवाह को रोकना। क्या करना, इनके बीच में धारा के प्रवाह को रोकना। एक एग्जाम्पल लेते हैं यहाँ पे, मान लीजिए ये आपकी इस तरह से कॉइल है, ठीक है, ये कैपेसिटर है, ये लगाए गए यहाँ पे आपके, ठीक। यहाँ से आपने इन्हें क्या किया, सप्लाई से जोड़ दिया, ठीक। अब यहाँ मान लीजिए क्या, यहाँ नेगेटिव है, यहाँ पॉजिटिव है, ठीक। एक एग्जाम्पल के लिए यहाँ पे मान लीजिए आपका प्लस प्लस चार्ज हो गया और यहाँ पे आपका क्या है, माइनस माइनस चार्ज है, ठीक। अब यहाँ पे जो प्लस आपने दिया तो ये क्या करेगा, ऋणावेश जो है इसको क्या करेगा, ये अपनी तरफ आकर्षित करेगा, और ये जो माइनस ये इधर क्या होगा, प्लस की तरफ आएगा, ठीक। अब ये आपकी प्लेट चार्ज हो गई, क्या हो गया, ये प्लेट चार्ज हो गई आपकी। लेकिन ये चार्ज होने के बाद अगर ये चाहें कि इसके इधर बह के इधर आना शुरू करें तो वो पॉसिबल नहीं होगा, उसके बीच में आपकी ये प्लेट क्या हुई है, लगी हुई है। क्योंकि कैपेसिटर क्या होता है, एक बार इसको करंट मिला है, चार्ज हो गया, फिर डिस्चार्ज होगा, फिर चार्ज हो गया, चार्ज कंडीशन में ही आपका ये रहेगा। तो इसी का काम यहाँ पे क्या है, बीच का जो डाइलेक्ट्रिक वो क्या करता है, प्रिवेंट्स एनी करंट फ्लो, इनके बीच में कोई करंट फ्लो नहीं होने देगा प्लेट के बीच में, ठीक है। वही इसका यहाँ पे क्या काम है, डाइलेक्ट्रिक का काम है। अगला क्वेश्चन है यहाँ पे, which factor is determining the value of capacitance in capacitor. एक संधारित्र में धारिता का मान किस कारक के द्वारा निर्धारित होता है? तो किस कारक से निर्धारित होता है, एरिया ऑफ द प्लेट. हमने अभी पीछे भी आपको फार्मूला बताया, बार बार बताया, C is equal to epsilon zero upon A upon D. A क्या है यहाँ पे, इसका एरिया। तो अगर हमको धारिता का मान निर्धारित करना है तो एरिया पे डिपेंड करेगा। ऑप्शन नंबर ए आपका यहाँ पे राइट आंसर है। ये एरिया और आप बढ़ा देंगे, इसकी धारिता और बढ़ जाएगी, ठीक है, इसी तरह से। अगला क्वेश्चन है, which type of capacitors are used in RF coupling circuit. एक आरएफ कपलिंग या युग्मन सर्किट में किस प्रकार के संधारित्र का हम प्रयोग करते हैं, तो इसको याद कर लीजिएगा। राइट आंसर आपका मोनोलिथिक। क्या है, मोनोलिथिक। और जो आपका इलेक्ट्रॉनिक सर्किट होते थे स्पेस के, उसमें क्या होता था, टेंटलम टाइप के हम प्रयोग करते थे, इलेक्ट्रोलिटिक टेंटलम टाइप का। तो यहाँ पे राइट आंसर क्या है, आरएफ युग्मन में, आरएफ कपलिंग में हम लोग मोनोलिथिक टाइप का जो कैपेसिटर है उसका प्रयोग करते हैं। तो ये सैंतीस क्वेश्चन में आपका यहाँ पे ये मॉड्यूल अभी कंप्लीट होता है, मॉड्यूल नंबर फाइव आपका, जो आपका मैग्नेटिज्म और कैपेसिटर था। अब उम्मीद करते हैं मॉड्यूल आपका खत्म हुआ होगा, आपको यहाँ तक सब कुछ समझ में भी अच्छे से आया होगा। क्लास नाइन में हम लोग मॉड्यूल सिक्स आपका करेंगे। उसके पहले आप लोगों के लिए एक बोनस क्वेश्चन हमने रखा है, which material is having negative temperature coefficient property. किस पदार्थ में ऋणात्मक तापमान गुणांक का गुण होता है, माइका यानी अभ्रक, यूरेका, तांबा या मैंगनीन। जो भी राइट आंसर आप लोग कमेंट करके बताइएगा। वीडियो कैसी लगी वो भी बताइएगा, लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। साथ में चैनल को सब्सक्राइब करके हमारे साथ जुड़ जाइएगा, जिससे आपको सभी तरह की पढ़ाई की वीडियोस के साथ साथ जॉब और अप्रेंटिस की अपडेट भी मिलती रहें। एंड ख्याल रखिएगा अपना, मिलते हैं अगले अपडेट्स के साथ।